इस वाज मारा तीसरा ड्या है आपơi संख्या है संख्या के साथ खिलना संंख्याนके विलने का मतलब हो गया को संख्या का ज्या गयार होना चाहिए पूर्च क्या है पहली परिखायश्य cutie RU Pasare Mensch Kajalati दूसरा वी अपराकट संख्य के साथ है और प्राकर संख्या कहलाती है तो इन दो परिवासाओं के साथ आपका पहला जो पहली प्रस्णावली है वो प्रारम में गरता हूं जिसका नाम है आपका प्रस्णावली तीन दसनलव एक तो प्रस्णावली इसका पहला कोशन पहले का पहला है अब इसमें दें रखा है निद्म्द के संख्याओं के सभी वुरंखंड ग्याती जिये या लिखिए सभी तो पहला दें रखा है आप आपको क्या लिखना है इसके सभी क्या लिखने है वह आपको क्या करना है 24 को दो से भाग करना दो इकम दो तूर्वी चारच फिर दो चंग 12 फिर दो तियां 6 तीनिकम 3 अब यह हमारे जोटे गण कंड हो गए अब आप देखेंगे इसके गण तो 24 गराबर 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 3 गुणा 3 तो इस परकार से आप से 24 के सभी क्या लिख दे गुणा खंड लिख गी है ठीक है अब दूसरा है आपका 15 अगर्फा इसका 2 गुणा इस परकार से आपको सभी कोशन कर लेने हैं कि आपको एक गुणा 2 गुणा 3 गुणा 1 गी लिख दिया है लिखना जबूरी नहीं मंगर लिख दिया है उसके बाद तीन गुणा 5 ओगे 15 अगर जब आप बुरंखन करते हैं तो यह याद रखिएगा छोटी संख्या पहले आईगी बड़ी संख्या बाद में आईगी सबसे पहले आपको सबसे छोटी संख्या से भाग देना है उसके आद उससे बड़ी फिर बड़ी फिर बड़ी इस टाइ इसका दूसरा कोशन है कि इसका दूसरा कोशन है निमने संख्याओं के प्रथम पांच गुणज लिखिए पांच गुणज तो दूसरे का पहला अब हमें लिखने हैं पांच गुणज पांच गुणज जब इसके पांच गुणज लिखेंगे तो पहला दे रखा है आपको पांच अब पांच के हमें पांच गुणज लिखने हैं तो आपको क्या करना है पांच का गुणज गुणज का मलब होता है आपको पहला लिखना है पांच के अलावा तो पहला हो दिय गुलार तो पांच पांच को गया पांच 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 पा पांच बुलाज ठीक है अब 8 भी लिखने है आठ गम आठ तो हो गया अब 16 से स्टार्ट एगना पांच प्रकार से आपका दूसरा कोशन भी कम्प्रीट हो गया अब हमें तीसरा कोशन अब है हमारा तीसरा कोशन तीसरा कोशन में दे रखा है कि इस्थम्भ एक की संख्याओं का इस्थम्भ दो के साथ मिलान कीजिए कि इस्थम्ब्षेंपर दे रखा है 35 1516 20 और 25 इस्थम्भ दो में दे रखाए एक का गुनच 7 सट्रन का गुनच 30 का गुनच 50 और 20 का गुनच टेकर तो क्या करना है अब को का लिखना है 35 में अब ये चाटना की भई 30 का गुणखंड आएगा कि 7 8 या 70 का गुणज आएगा तो 35 का हो गया आपका 7 8 7 8 6पन होता है तो साथ बंजे 35 तो पहला होगी आपका साथ पहले का वजाएगा बी दूसरे का होगी ऑंद्रा फंद्रा का गुणखंड या गुणज कहलो तो आप 15 को को इस कर देना 55 ऐसे कर लेंगे मिलान कर लेंगे इस प्रकार से ठीसाफ़ी सोच समापत हो गई है और हम करेंगे प्रिशनावी थीदसनलोफ दो कि एक हैं थी तेमाण दो इस प्रकार से आपको संख्याओं का अग्न हो जाएगा साथ-साथ-साथ आप forgotten कि वह कौन से संख्याइस मग्रीति समझák तुर्णी सामने आ रही है साम और दिसम संख्याइं तो पहरा हो jeunes आपका समसंख्याएं, समसंख्याएं, समसंख्याएं बेसंख्याएं हैं जो दो से विवाजित हो जाती हैं, जो दो से विवाजित हो जाती हैं, समसंख्याएं, इसे उधरा में जादेंगें जैसे दो, चार, शे, आठ, दस, बारा, चौदा, सोदा, इस ताइब से, ये इसकी क्या होता हैं, उधरारा में जादेंगें, इसे प्रकार से विशंख्याएं बिसम संख्याएं, जो दो से, कि दिवाजित नहीं होती है हिकर जैसे तो यह दो परिवाजित नहीं होती है इस प्रकार से दो आपको क्या करनी है परिवाजा याद करनी है उसके आप मैं तीन दसनलब दो स्टार्ट करता हूं ठीक है धन्यवाज